गुड आफ्टरनून बच्चों, welcome back to JEE QUEST। तो होप आप लोग बहुत अच्छा कर रहे होंगे and welcome back to joyofphysics also। तो हमारा चैनल ऑलरेडी आप लोगों को पता हो चुका होगा कि JEE QUEST पे सिक्स चैनल्स डिफरेंट चैनल्स बन चुके हैं। मेरे चैनल का नाम है joyofphysics and joyofphysics का नाम भी सच में ऐसा ही है, joyofphysics। You will literally enjoy physics in different way. जैसे आज हम लोग पढ़ने वाले हैं kinematics of circular motion. I mean जो भी टॉपिक लेके आऊंगा मैं वो कंप्लीट लेके आऊंगा, ऐसा स्कैटर्ड वे में लेके नहीं आएंगे कि एक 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 क्लास में होगी केवल circular motion की या कोई एक टॉपिक ले लिया circular motion की। नहीं, अगर मैं circular motion पढ़ा रहा हूं तो पूरा circular motion पढ़ाऊंगा। If I am dealing with fluid then total पूरा का पूरा फ्लूइड पढ़ाऊंगा, चाहे वो वो कितना भी क्लासेस उसमें लगे। तो once again I am welcoming you all my dear students on joyofphysics। But कुछ भी शुरू करने से पहले आप लोग को बता दूं कि हमारे छह डिफरेंट चैनल पे ये चीज कॉमन है, thinking booster question. Thinking booster question एक क्वेश्चन आपको मिलेगा इस Telegram पे। ये लिंक आप लोग Telegram का लिंक ये जरूर आप लोग इसको फॉलो करें। थिंकिंग बूस्टर क्वेश्चन आपको रोज मिलेगा एंड इसका explanation respective teacher, respective top topic का टीचर नेक्स्ट लाइव क्लास में आपको देगा। इस पे आपको ये ये थिंकिंग टीबी क्यों नाम दिया हम लोगों ने, ये जरूर आप लोग इसे अटेम्प्ट करेंगे Telegram चैनल पे, तो प्लीज इसे आप फॉलो करें। दूसरा, मेरे चैनल को मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लें आप, सो दैट लाइक सब्सक्राइब कर लें चैनल को आप लोग, सो दैट कि नोटिफिकेशन एंड वीडियोस आते रहें लगातार, ठीक है। और इस तरह से आते रहें कि आप लोगों को कोई वीडियो छूटे नहीं। तो प्लीज लाइक कर लें, लाइक तो करना ही है, सब्सक्राइब भी कर लेना है, बेल आइकन को जरूर दबाना है, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं circular motion। आज स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग बच्चों। श्रेष्ठपाल, श्रेष्ठी, ध्रुव, हेलो बेटा। तो हम लोग circular motion शुरू कर रहे हैं आज and we will go through kinematics of circular motion today, only kinematics, thereafter dynamics, concept of centripetal and tangential acceleration. Okay, तो <clears throat> शुरू कर रहा हूं मैं लेक्चर बच्चों, विदाउट वेस्टिंग योर टाइम, ठीक है बच्चों। तो कमेंट्स आने चाहिए बीच बीच में, मैं बीच बीच में देखता रहूंगा कमेंट्स आप लोगों को। नाउ तो मान लो ये कोई पार्टिकल है सर्कुलर पाथ पे एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मूव कर रहा है, ठीक है। और ये मान लो बच्चा दिस इज से एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, ऐसे मान लिया। It mean circular path X Y plane में है, कोई भी प्लेन ले सकते हैं, एक्स वाई प्लेन ले रहा हूं। जेड एक्सिस आउटवर्ड होगा, I cross J is equals to K, right hand thumb rule use करना है, left hand thumb rule use नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम लोग याद कीजिए राइट हैंड कार्टेशियन सिस्टम भी बोलते हैं। आई इधर जे इधर, तो आई क्रॉस जे के आउटवर्ड होगा, that is Z axis outward है। ध्यान से सुनने का है। मान लीजिए किसी टाइम टी पर एक पार्टिकल जो एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मूव कर रहा है, किसी टाइम टी पर यहां पर है, उसका नाम है पार्टिकल पी। ये एंगल थीटा बना रहा है विद द एक्स एक्सिस, चूंकि एंटी क्लॉकवाइज में है, that's why I will take plus theta. कुछ देर के बाद ये घूम के यहां आ गया और मान लो बच्चों ये डी थीटा एंगल घूम गया। समझना है, पहले फंडामेंटल नहीं समझेंगे तो आप लोगों को पूरा चैप्टर ही खराब हो जाएगा। तो इसे कहते हैं axial vector. D theta is known as a small angular displacement which is a vector quantity. D theta is a vector quantity. इसे कहते हैं angular displacement, a small angular displacement, a small angular displacement, angular displacement. ये वेक्टर क्वांटिटी होता है, यूनिट इज रेडियन, ठीक है। नाउ ये एक्सियल वेक्टर होता है। दो तरह के वेक्टर होते हैं, पोलर एंड एक्सियल। एक ऐसा वेक्टर जो सेंस ऑफ rotation पे डिपेंड करे और उसकी डायरेक्शन किसी एक्सिस के तरफ हो, that axis is also known as axis of rotation. बच्चों हाँ, एवरी डे होगा, टीबीक्यू एवरी डे होगा, जरूर पार्टिसिपेट करना है। ओके चलिए, तो ध्यान देना हिमांशु, हेलो बेटा Himanshu, every one of you please ध्यान देना है। तो there are two types of vector जो हम लोग पढ़ चुके हैं और जानते होंगे, axial and polar. Axial vector उसे कहते हैं बच्चों जो जिसका जिसका डायरेक्शन किसी एक्सिस के तरफ हो और वो सेंस ऑफ rotation पे डिपेंड करे। जैसे ये एक्सियल वेक्टर है, angular velocity, angular displacement axial vector है। कैसे निकालते हैं एक्सियल वेक्टर की direction? Very simple, one of the easiest work, but yes left hand का यूज नहीं करने का, दाहिने हाथ का यूज करने का, ये देखने का भैया पार्टिकल किस सेंस में घूम रहा है, सर एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है जी एंटी क्लॉकवाइज। दाहिने हाथ को एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घुमाइए जी, दाहिने हाथ के फिंगर्स को, अंगूठा को छोड़ के ये चार फिंगर को एंटी क्लॉकवाइज घुमाइए, अंगूठा देखिए किधर है भाई, आउटवर्ड, तो यही डी थीटा वेक्टर है। Mind it, d theta vector है, डी थीटा नहीं, डी थीटा तो इसी प्लेन में मेजर होगा भाई, एंगल थोड़े बाहर आ जाएगा ऐसे, एंगल थोड़े ये बाहर मेजर होगा, एंगल तो इसी प्लेन में मेजर होगा, बट उसकी डायरेक्शन होगी आउटवर्ड। ऐसा मत समझ लीजिएगा कि सर डायरेक्शन आउटवर्ड है तो आउटवर्ड कुछ ना कुछ तो होना चाहिए सर, कुछ ना कुछ दिखना चाहिए। नहीं भाई, I am not dealing with a force कि किसी बॉडी पे फोर्स लगा रहे हैं and that force is ध्यान से सुनिएगा, force is acting along x axis और पार्टिकल रेस्ट में था तो पार्टिकल एक्स एक्सिस में जाता है, तो हम लोगों को फील होता है कि अरे यार फोर्स लग रहा है एक्स एक्सिस में, तो कुछ ना कुछ तो एक्स एक्सिस में हो रहा है, वी आर फीलिंग दिस। भाई ऐसा नहीं होता इसके साथ कि सर इसका डायरेक्शन जो है आउटवर्ड है, इसका मतलब पार्टिकल ऊपर आ जाएगा। नहीं भाई, वो केवल एक्सिस ऑफ rotation बताएगा। तो thumb, thumb, thumb gives axis of rotation and finger gives sense of rotation. दोनों में से एक पता हो, दूसरा ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। दिमाग लगाने का नहीं है, जहां बोलूंगा वहां लगाने का, खामखा दिमाग नहीं लगाने का। देखिए एंटी क्लॉकवाइज सेंस, दाहिने हाथ का फिंगर एंटी क्लॉकवाइज, अंगूठा outward, this is the axis of rotation and this is the sense of rotation. अब मैं बोलूं तुम लोगों को कि एक्सिस ऑफ rotation आउटवर्ड है, तो सर हो ना हो पार्टिकल आपका एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है, वेरी सिंपल। मैं बोलूं नहीं एक्सिस ऑफ rotation इनवर्ड हो, सर इनवर्ड है ना, हो ना हो पार्टिकल क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव कर रहा है, यही है एक्सिस ऑफ rotation का यूज यहां पर। तो d theta is the axial vector, torque is axial vector, angular velocity is axial vector. तो d theta is a vector quantity, इसकी डायरेक्शन एक्सिस की तरफ होगी, बट एंगल मेजरमेंट इसी प्लेन में होगा, एंगल बाहर नहीं आ जाएगा ऐसे, ठीक है। तो एंगल मेजरमेंट यही इसी डायरेक्शन में होगा, उसकी डायरेक्शन जो है वो एक एक्सिस की तरफ होगा, that axis is known as axis of rotation. Okay, आगे बात करते हैं। तो ये पार्टिकल यहां से यहां घूम गया मान लो dt टाइम में, तो there is a term known as angular velocity. तो the first term of kinematics of circular motion, second term of kinematics of circular motion omega vector, that is instantaneous angular velocity. The instantaneous angular velocity is d vector, d theta vector by dt. Unit is very simple, radian per second. Clear है? तो पोलर एक्सियल का तो मैं बता दिया हूं क्या है, बाद में एक और चीज बताऊंगा इससे रिलेटेड, बट इसे समझिए। तो this angular velocity and quite obvious कि इसकी डायरेक्शन और डी थीटा वेक्टर की डायरेक्शन सेम होगी, क्योंकि इधर ये तो वेक्टर होगा नहीं, तो ये भी एक्सियल वेक्टर है भाई, ये भी एक्सियल वेक्टर है, एक्सियल वेक्टर, ठीक है, and this is also axial vector, ठीक है। तो दिस इज एंगुलर वेलोसिटी। दूसरी बात जो कि बहुत सिंपल है, इसका मतलब omega is the slope of theta versus t graph, ये भी याद रखने का है। थीटा वर्सेस टी ग्राफ का स्लोप इज द ओमेगा। जो काइनेमेटिक्स पढ़ा हुआ है वो ये वाला काइनेमेटिक्स में बहुत कुछ समझ सकता है। तो थीटा स्लोप ऑफ, ये लिख देता हूं मैं, slope of theta versus t graph is omega, ठीक है, इज इज ओमेगा याद रखने का है। ये मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं, हो सकता है कि जानते हो और जानना भी चाहिए आप लोग। अच्छा एक चीज और लिख सकते हैं, I can write d theta vector, d theta vector is equals to omega dt, but only d theta vector is equals to omega dt, delta theta नहीं। मैं बताने वाला हूं अभी तुरंत, ये ध्यान से सब कोई सुनिएगा। तो point number three is here, Delta theta ये वेक्टर नहीं होता है। Large angular displacement is a scalar quantity, क्योंकि लार्ज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। मान लो कि तुमने क्लॉकवाइज घूमा थोड़ा और कुछ देर के बाद एंटी क्लॉकवाइज घूम गया, तो इसकी डायरेक्शन कुछ भी नहीं होगी, there is no specific direction. वैसे इसको डील करने के लिए हायर स्टडीज में जाना पड़ता है, but it is a scalar quantity, it is a large angular displacement. Large angular displacement याद रखना है, डिस्प्लेसमेंट भले नाम है but it is a scalar quantity, याद रखेंगे सब कोई, स्केलर, ठीक है। Delta theta is a scalar quantity and therefore my dear friends omega average, omega average that is average angular velocity, this is instantaneous, this is average angular velocity is a scalar quantity, delta theta by delta t, total angular displacement by total time, this is the average angular velocity, it's a scalar quantity. Okay, याद रखना ये सारी बातें। नाउ फोर्थ पॉइंट पे चलते हैं हम लोग। There is term known as alpha, angular acceleration, angular acceleration, these are the terms जिसे याद रखना है। Angular acceleration, this is d omega by dt, d omega over dt, d omega by dt, that is rate of change of angular velocity with respect to time, that is unit is radian, radian per second square. So this is angular acceleration. ये भी एक्सियल वेक्टर है, इसकी डायरेक्शन ओमेगा के उल्टा या ओमेगा के सेम सेंस में हो सकती है, याद रखेंगे, याद रखिएगा प्लीज, सृष्टि ध्यान से देखना बेटा। तो अल्फा की डायरेक्शन ओमेगा के डायरेक्शन में अगर होगा तो उसे कहेंगे पॉजिटिव एंगुलर एक्सेलरेशन, और अगर निगेटिव होगा तो इसे कहेंगे निगेटिव एंगुलर एक्सेलरेशन, जिससे बॉडी रिटार्ड होगा। तो अल्फा की डायरेक्शन दो हो सकती है, दैट इज पॉजिटिव भी और निगेटिव भी। माइंड इट मैं क्या बोल रहा हूं, जैसे मान लीजिए कि ये कोई पार्टिकल एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है विद एंगुलर स्पीड ओमेगा, और इसका अल्फा भी अपवर्ड है, ऑफ कोर्स ओमेगा तो अपवर्ड है ही। कैसे? पार्टिकल एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है, दाहिने हाथ का यूज करने का, फिंगर घुमाने का, अंगूठा ऊपर है, दैट्स वाई ओमेगा वेक्टर भी अपवर्ड है। तो omega vector and alpha vector की डायरेक्शन अगर सेम है तो ये स्पीड अप होगा, दैट इज स्पीड अप होने का मतलब है ओमेगा की वैल्यू इंक्रीज होगी। तो this will cause positive, this this will be known as positive angular acceleration. लेकिन अगर यही एंगुलर एक्सेलरेशन डाउनवर्ड हो जाए, लाइक हाँ ये नहीं कि सर ओमेगा डाउनवर्ड हो जाए, तो ओमेगा डाउनवर्ड होगा तो सेंस ऑफ rotation भी चेंज करना होगा। तो sense of rotation anti clockwise है, थंब अपवर्ड है, ओमेगा अपवर्ड है, बट मान लो अल्फा डाउनवर्ड है, अल्फा की वैल्यू डाउनवर्ड है, I am taking a second case, alpha की वैल्यू डाउनवर्ड है, अब ये दोनों नहीं हो सकता है कोई एक केस, तो इस केस में ओमेगा डिक्रीज होगा, इसे एंगुलर रिटार्डेशन कह सकते हैं। तो समझ में आ गया होगा कि alpha which is d omega by dt is the Slope of omega versus t graph, slope of omega versus t graph, omega versus t that is angular velocity versus time graph का स्लोप को हम लोग कह सकते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन। अगर ये कांस्टेंट हुआ तो हमारा इक्वेशन ऑफ मोशन भी वैसे ही आएगा जो Kinematics में है। तो मैं आप लोग को बता देता हूं, पहले एक और चीज बता देता हूं, हम लोगों ने जहां भी मैं केवल ऐसा लिखूं दैट इज ये इंस्टेंटेनियस है। एवरेज के लिए वर्ड यूज इज एवरेज, याद है? तो मैं फोर्थ पॉइंट था ये, फिफ्थ पॉइंट लिख रहा हूं, अल्फा की एवरेज वैल्यू। अच्छा, आप लोगों को ये याद है क्या कि एवरेज को ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, कहीं कंफ्यूज मत हो जाइएगा आप लोग, ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं एवरेज को, एंड ये T1 से T2, that is we are finding average between T1 and T2, याद रखिएगा इसे। तो अल्फा की एवरेज वैल्यू जो हो गई वो हो गई delta omega over delta t, that is omega two, omega two minus omega one upon delta t, that is T two minus T one. तो ये याद रखना है, ठीक है। तो ये सारी बातें याद रखनी है ना। If alpha is constant you can derive an equation. ये याद रखिएगा कि मैं circular motion का सीरीज लेके आया हूं, तो ऐसा नहीं केवल Kinematics पढ़ा के निकल जाऊंगा। मैं Kinematics के बाद dynamics, motion in vertical circle, bending of cyclist, banking of road, सब पढ़ाऊंगा, पढ़ाने वाला हूं मैं। तो I am going to give you the entire complete lecture of circular motion, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो if alpha is constant, alpha is constant, ये भी एक्सियल वेक्टर है, याद रखिएगा, जो भी अभी तक पढ़ाया सारा एक्सियल वेक्टर है। अगर अल्फा कांस्टेंट है बच्चों तो इक्वेशन आएगा s is equal to that is theta two minus theta one, और theta is equals to U T plus minus half alpha t square. Scalar equation लिख रहा हूं, that is s is equal to angular displacement you can write is equals to initial angular velocity into time plus minus, आपको पता है मैंने अभी बता दिया, and v is equal to u plus minus at and v square is equal to u square plus minus two alpha theta. ये तीन इक्वेशन तभी एप्लीकेबल है जब अल्फा कांस्टेंट है। अगर अल्फा वेरिएबल है तो इंटीग्रेट करके निकलेगा, जैसे कि हम लोग निकालते आ रहे हैं। इक्विलिब्रियम के पीडीएफ Telegram पे अगर आ गया होगा बेटा, नहीं आया है तो मैं आप लोगों को भिजवा देता हूं, डोंट यू वरी, आज मैं आ गया होगा, शायद आप लोगों को नहीं मिल रहा होगा। इक्विलिब्रियम का लेक्चर से मेरे को याद आया, इक्विलिब्रियम का लेक्चर सब कोई कर लेगा। अर्पित गुड आफ्टरनून बेटा। Shivam, equilibrium stable unstable neutral equilibrium की क्लास ली थी मैंने पिछले क्लास, उसको देखना है, उसका Notes बनाना है, बहुत बढ़िया। इक्विलिब्रियम के सारे न्यूमेरिकल्स हो जाएंगे आप लोगों से, कब स्टेबल है, कौन कब कब अनस्टेबल है।
आ, क्लास, मेरे क्लास का शेड्यूल फिक्स्ड है 2:30, एवरी डे 2:30। उसके बाद कोई एक्स्ट्रा आएगा तो मेरे चैनल को फॉलो कर लेंगे, उसमें अब आप लोगों को अपडेट मिलता रहेगा। हाँ हाँ बेटा, सिस्ट्री, सिस्ट्री बेटा वो कल वाली क्लास है में आप देख लीजिएगा, आप लोग पीडीएफ उसका मिल जाएगा। तो my class will be always there at 2:30 PM, 2:30 PM, ठीक है। तो सब्सक्राइब करने चैनल को, बेल आइकन जरूर दबा ले, तभी नोटिफिकेशन मिलेगा। तो this is applicable, this is use only when alpha is constant, very simple kinematics of circular motion से। I am not deriving it because we have already derived in kinematics. सब कहां, ये इन सारे डेरिवेशन का जड़ ये है, सबका जड़ ये है, बोलते हैं ना, सबका जड़ ये है, बोलते हैं ना हमारे घर में कि सबका जड़ यही है, डांट खाते हैं ना हम लोग, तो वही है। तो डी ओमेगा कितना हो गया भाई, alpha D T. On integrating both side, omega naught से ओमेगा, जीरो से टी। अब ये सुनिए, अगर अल्फा वेरिएबल है तो भी यहीं से शुरू होगा, अगर अल्फा कहीं न्यूमेरिकल में वेरिएबल दे दिया तो भी यहीं से शुरू होगा। बात अलग होगी कि अल्फा इंटीग्रेशन के उस समय अंदर रहेगा और जो अल्फा का फंक्शन दिया रहेगा वो फंक्शन यहां पे रख देंगे। तो सबका जड़ यही है, रिमेंबर। अब अगर अल्फा कांस्टेंट है लाइक दिस, तो अल्फा इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेट करोगे तो ये सारा रिजल्ट आ जाएगा। तो रिमेंबर दिस, ठीक है। Now let's go through velocity in circular motion. उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे। काइनेमेटिक्स की बात कर रहा हूं मैं, डोंट यू थिंक कि आज centripetal एंड टेंजेंशियल की बात करने वाला हूं। I am only dealing with the kinematics of circular motion. इसके न्यूमेरिकल अब करने वाले हम लोग, ठीक है। This is not a crash course, this is a theory course, complete course. This is not a crash course, but आपको 4 लेक्चर 5 लेक्चर में पूरी लेक्चर आपको पूरा समझ में आ जाएगा, कोई चीज छोड़ना नहीं है कि क्रैश कोर्स है ये। चलिए, तो बच्चा लोग सबका जड़ ये है, ये जरूर याद रखिएगा। अगर मैं कहीं बोल दिया, जैसे एग्जांपल दिया, अल्फा की वैल्यू टू टी है, तो बताइए ओमेगा की वैल्यू क्या होएगा। तो यहां जो आया इक्वेशन अल्फा, इस वहां पे टू टी लिख देंगे। अगर कहीं अल्फा थीटा के टर्म में दिया है तो हम लोग एनी हाउ टी हटाएंगे यहां से। I will write d omega by d theta into d theta by d t. भाई अल्फा को ऐसे भी तो लिख सकते हैं, काइनेमेटिक्स पढ़ते आ रहे हैं हम लोग। D omega by d t can be written as d omega by d theta into d theta by dt, which is this one is the omega, and I can write alpha d alpha d theta here, cross multiplication, alpha d theta here is equals to, देखो this is omega, omega d omega, integrating both side. तो भाई सबका जड़ ये है, इसको याद रखिए। और इसी में अल्फा अगर कांस्टेंट है तो ये इक्वेशन भी याद रखिएगा। प्लस कब यूज करेंगे, माइनस कब यूज करेंगे, याद रखिएगा। Now let's go through velocity in circular motion. Very simple, velocity in circular motion.
मेरे को याद है मेरे टीचर कभी बोलते थे real physics starts from circular motion. तो उनकी बात मेरे को याद आती है जब भी हम लोग लॉज ऑफ मोशन पढ़ते हैं, laws of motion, laws of motion जैसे I mean Newton's laws and उसके बाद फ्रिक्शन, उसके बाद circular motion, ये लॉज ऑफ मोशन का ही पार्ट है। तो real laws of motion starts from circular motion, क्योंकि इसी चैप्टर में हम लोग सीख पाते हैं कि what is Coriolis force, what is centrifugal force, pseudo, pseudo force का कैसे एग्जाम्पल है ये, ठीक है। लेक्चर टाइमिंग का कोई ये नहीं है, जब तक टॉपिक खत्म नहीं होगा लेक्चर की टाइमिंग हो सकती है कि, अ, 45 मिनट्स हो जाए, एक घंटे भी हो सकते हैं, बट आप लोगों को सिखाना है, उसमें आप लोगों को पूरा सीखना है, आप लोगों को, अ, एक भी टॉपिक उसमें छोड़ना नहीं है। तो देखिए इधर वेलोसिटी इन circular motion, तो मान लीजिए कोई पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे घूम रहा है और किसी टाइम टी पर यहां है, तो आप लोग को पता होगा, मैं डिराइव नहीं कर रहा हूं because it will kill your time, कि अगर पार्टिकल एंटी क्लॉकवाइज सेंस में मूव कर रहा है तो velocity is always along tangent. There are several ways, बहुत सारे तरीके हैं डिराइव करने का। आई मीन आपको रेडियल एंड टेंजेंशियल वेक्टर से भी समझाया जा सकता है, जो आगे, अ, मैं समझाऊंगा इसमें जब डायनेमिक्स ऑफ circular motion पढ़ाऊंगा, E R and E theta, radial and tangential vector, of course बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। बट ये समझिए कि if a particle is moving on a circular path then velocity is always along tangent, always along tangent. That's why this is known as tangential velocity. This tangential velocity v is equals to tangential always along tangent is equals to r omega. Main motto है कि हमें समझना है, डेरिवेशन कोई पूछने वाला नहीं है, डेरिवेशन आसान भी है। तो this velocity is always along tangent. Now ध्यान से सुनने का है, this velocity can never be constant, ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का है बिकॉज ऑफ डायरेक्शन इसकी चेंज होती रहेगी। जैसे ये पार्टिकल यहां पर है, P1 पॉइंट पर है, 1 नंबर पे, तो वेलोसिटी इधर है। जब ये यहां आ गया तो वेलोसिटी इधर है, जब यहां आ गया तो वेलोसिटी इधर है। तो point to point velocity change हो रही है, डायरेक्शन एटलीस्ट। मैग्नीट्यूड चेंज होगा कि नहीं वो डिपेंड करता है ओमेगा कांस्टेंट है कि वेरिएबल है। तो वो अब मैं बताने वाला हूं और कि कब कांस्टेंट रहेगा कब नहीं, ये बहुत आसान सी बात है। फिर से मेरे क्लास में नहीं, नहीं दिमाग लगाना है अर्पित, जब मैं बोलूं तब आप लोग दिमाग लगाइएगा, रिलैक्स रहिएगा मेरे क्लास में, क्योंकि चीजें आसान है, ठीक है, बहुत आसान है। क्योंकि आइंस्टाइन साहब ने कभी बोला था कि अगर कोई चीज आप समझा नहीं पा रहे हैं बच्चों को तो इसका मतलब आप उस चीज के बारे में अच्छे से नहीं जानते हैं। इंग्लिश में बोला था, ऑफ कोर्स हिंदी में नहीं बोला था। तो वर्ड इज लाइक दैट, ठीक है। तो बहुत रिलैक्स रहना है। तो velocity is always along tangent. Now भाई साहब ये वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं हो सकती है बिकॉज ऑफ डायरेक्शन चेंज हो रहा है। तो velocity is never constant, velocity is never constant, hashtag का जमाना है, हैशटैग में लिख रहा हूं मैं, velocity is never constant due to its change in direction. Velocity is never constant, never constant.
Velocity is never constant, velocity कभी कांस्टेंट नहीं होता है। दूसरी बात, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट हो सकता है अगर ओमेगा कांस्टेंट हो तो। Speed, that is magnitude of velocity, speed can be constant, can be constant, ठीक है। और आप लोग बताओ स्पीड कांस्टेंट कब होगा भाई? स्पीड कांस्टेंट कब होगा? स्पीड कांस्टेंट तब होगा जब ओमेगा कांस्टेंट होगा। और ओमेगा कांस्टेंट कब होगा? जब अल्फा की वैल्यू जीरो होगी। देखो alpha is, alpha is d omega by d t, if alpha is zero omega is constant, omega is constant, clear है? हाँ, स्पीड कांस्टेंट हो सकती है, वेलोसिटी कांस्टेंट कभी नहीं। किसी को दिक्कत है? किसी को दिक्कत है इसमें? नहीं है दिक्कत भाई। बहुत सिंपल सी बात है, हम लोग लीनियर मोशन में क्या पढ़ते थे? एक्सेलरेशन जीरो है, लीनियर एक्सेलरेशन की बात कर रहा हूं। अगर मैं कहीं एक्सेलरेशन गलती से बोल रहा हूं तो हम लोग की आदत खराब हो चुकी है, लीनियर की बात कर रहा हूं। अगर एक्सेलरेशन जीरो है तो वेलोसिटी कांस्टेंट होती है। तो वैसे ही अगर अल्फा जीरो है तो ओमेगा कांस्टेंट होएगा। ओमेगा कांस्टेंट का मतलब है, ओमेगा कांस्टेंट का मतलब है कि स्पीड कांस्टेंट हो जाएगा, डायरेक्शन तो कभी कांस्टेंट नहीं होगा। इसका मतलब क्लियर हो गया कि velocity can never be constant, speed can be. Speed तभी कांस्टेंट होगा जब अल्फा की वैल्यू जीरो होगी, और अल्फा की वैल्यू जीरो को कहते हैं यूनिफॉर्म। ये, ये अभी नहीं, अभी जो बोलने जा रहा हूं नहीं भी समझ में आए तो बड़ी बात नहीं है, आगे पढ़ना है। तो there are two types of circular motion, uniform and non uniform. आप लोग खुद बताओ यूनिफॉर्म circular motion किसे कहेंगे? सर हो गया sir, omega constant, alpha zero, uniform circular motion. देखिए ध्यान से, अगर अल्फा की वैल्यू जीरो है तो omega is constant, omega constant हो गया। इसी को कहते हैं यूनिफॉर्म circular motion. यूनिफॉर्म, बस इतना ही अभी समझना है। यूनिफॉर्म, मैं एक्सेलरेशन की बात नहीं कर रहा हूं, आगे पढ़ेंगे। यूनिफॉर्म circular motion में केवल centripetal acceleration लगता है, टेंजेंशियल नहीं। ये सब अभी नहीं आए तो भी अच्छी बात है, आगे आएगा, ठीक है। चलिए, तो alpha zero, omega is constant, इसे कहते हैं यूनिफॉर्म circular motion. अभी इतना ही पढ़िए। और अगर अल्फा जीरो नहीं है, alpha not equal to zero, omega is variable, इसे कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म। बस इतना ही याद रखिएगा, ठीक है। नॉन यूनिफॉर्म, देखिए डिसिप्लिन वे में और टारगेट फिक्स, अचानक कुछ नहीं होता है। आपको अगर अचानक पढ़ना है कि सर अचानक, तो उसका नाम है क्रैश कोर्स, क्रैश, क्रैश, ठीक है, वो सब नहीं करना है। चीजें जो स्लो आती हैं, टाइम लेके आती हैं, वो ज्यादा दिन तक टिकती हैं। तो good things always come in a small packages. अच्छी चीजें छोटे छोटे पैकेज में आती हैं, यू नो दैट। इसलिए प्लीज पेशेंस रखने का है। सर मेरे को अभी का अभी चाहिए explanation of uniform circular motion. No my dear, wait. Uniform circular motion, non uniform circular motion का केवल मतलब समझिए कि alpha zero omega constant uniform, alpha non zero omega variable non uniform. तो there are two types of circular motion. Clear? Clear है जी? हाँ क्लियर, एकदम याद रखना है। तो स्पीड जहां भी कांस्टेंट होगा, कैसे पहचानेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर? पहले तो यही पहचानेंगे uniform circular motion non uniform, ये पहचाना सीखिए, क्योंकि ये अभी नहीं पहचानेंगे तो आगे डायनेमिक्स में तकलीफ होगा। तो भाई अगर स्पीड कांस्टेंट है uniform circular motion, omega constant है uniform circular motion, alpha zero है यूनिफॉर्म सर्कुलर, तीनों का मतलब एक ही है भाई, बेवकूफ बना रहा हूं मैं, ये तीनों एक ही चीज है, ठीक है। ये लोग बोल के और बोलेंगे कि नहीं ये बता दिया भाई, देखो speed constant, omega constant, alpha zero, uniform circular motion, केवल ये ध्यान में रखना है, अभी इतना ही याद रखना है, ठीक है। अब इसके क्वेश्चंस जो है कुछ बेसिक फंडामेंटल आते हैं, बहुत आसान। जैसे एक दो क्वेश्चन तो ये है जो मैं अभी दे रहा हूं आपके सामने, उसके बाद मैं क्वेश्चंस और डिस्कस कर रहा हूं। देखिए समबडी आस्क यू कि देखो जी कोई particle speed constant speed v से मूव कर रहा है सर्कुलर पाथ में, काइनेमेटिक्स की ही बात कर रहा हूं, तो ये पार्टिकल P पर था, अब ये कुछ देर के बाद Q पर चला गया और ये एंगल घूम गया थीटा, ठीक है, या कहीं थीटा दिया रहेगा या तो टाइम दिया रहेगा, तो theta is given to you. Find the change in speed and change in velocity given omega is constant. देखिएगा ध्यान से, ओमेगा कांस्टेंट है, ओमेगा इज कांस्टेंट, ये दिया रहेगा, सामने वाला देगा, ये नहीं देगा तो उसी से बोलेंगे भैया तुम ही सॉल्व करके दिखाओ, ठीक है, तुम ही सॉल्व करके दिखाओ। तो omega is constant, omega constant, alpha zero, uniform circular motion, speed constant बोल दे भाई, तो यहां की स्पीड यहां की स्पीड सेम होगी। तो चेंज इन स्पीड कोई पूछे तो बोलेंगे जी बहुत अच्छे आदमी हो तुम, ऐसे ही क्वेश्चन पूछो भाई, मार्क्स तो उतने ही मिलेंगे। Change in speed is zero. Now let's find out change in velocity. Change in velocity is v final minus v initial. Let's find out change in velocity. Change in velocity. तो चेंज इन वेलोसिटी जीरो नहीं होगा क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रहा है सच में, because I am dealing with a vector quantity, I am not dealing with scalar. Change in speed that is magnitude में कोई चेंज नहीं, uniform circular motion. Change in velocity का मतलब of course there is change in direction, तो वेलोसिटी चेंज हो रही है। तो delta v will be equal to the value of delta v, that is change in velocity लिख रहा हूं, v final minus v initial, v final minus v initial. वैसे अगर कोई स्मार्ट बच्चा है और उसको पहले से वेक्टर पढ़ा हुआ है तो उसको पता होगा दो वेक्टर के अगर मैग्नीट्यूड इक्वल होते हैं, हालांकि मैग्नीट्यूड इक्वल है, तो उनका चेंज का value two v sine theta by two होता है। याद होगा शायद, नहीं याद है तो मैं बता देता हूं। This is vector A minus vector B, vector A minus vector B is under root, magnitude की बात कर लेता हूं, under root A square plus B square minus two A B cos theta, two V V cos theta, V square cos theta. Solve for this, trigonometry थोड़ा सा यूज है यहां पर, this will always come as two V sine theta by two. This is the change in velocity. Change in velocity. This is V final minus V initial. If anybody asks you, what is average acceleration? What is average acceleration? Change in velocity by total time. And total time कैसे निकलेगा? चलिए ये भी बता देता हूं टोटल टाइम कैसे निकलेगा। सब कुछ जानते हैं अब आप, आप लोग सब कुछ जानते हैं। देखिएगा ध्यान, हाँ, टू we, टू वी कॉस, नहीं नहीं नहीं, two v sine theta by two, two v sine theta by two, and जब एडिशन होता है ना तो two, two a cos theta, ये आया वहीं से है। हमारा बेसिक फॉर्मूला अभी भी आज, आज भी वही है, under root a square plus b square plus two a b cos theta. But time save करने के लिए हम लोग ये स्पेशल केस याद रख लेते हैं, बिकॉज टाइम सेव करना हमारे लिए जरूरी है एग्जामिनेशन हॉल में। बट वो स्पेशल केस जो है ये तभी एप्लीकेबल है जब दोनों का मैग्नीट्यूड सेम है। अगर मैग्नीट्यूड सेम नहीं है तो तेरी गलियों में ही रखेंगे कदम, that is under root a square plus b square plus two a b cos theta, वापस वहीं चलेंगे। ये तो स्पेशल केस है बेटा, तो याद रखिएगा, टाइम सेव करने का तरीका है। बट यही अगर एडिशन होता तो two a cos theta by two आता है, ठीक है, याद रखना चाहिए। नाउ अगर कोई पूछे कि पी से क्यू जाने में कितना टाइम लगा, वेरी सिंपल, वेरी सिंपल। कैसे भाई? Theta is equals to omega t होगा। कहां से कब बताया सर? सर आज ही बताया हूं। सर कब बताया? लो लो बताया हूं, कहां मैं बता रहा हूं, देखो मैंने बताया आप लोगों को कभी आज ही। Theta is equals to omega naught t plus minus half alpha t square, कहीं बताया हूं मैं। अल्फा जीरो है भाई, अल्फा जीरो है तो ये टर्म गायब हो गया, इसलिए theta is equals to omega t. ये हम लोग नाइन्थ क्लास में पढ़ते आ रहे, भले circular motion नहीं पढ़ते आ रहे, काइनेमेटिक्स में पढ़े थे एस इज इक्वल्स टू केवल ut. S is equals to ut तब होता है जब एक्सेलरेशन जीरो हो। तो भाई theta is equals to omega naught t and therefore my dear friend t का वैल्यू हो गया theta by omega. Sir omega तो दिया नहीं है भाई, आज ही पढ़ाया, पीछे देख लो, v is equals to r omega होगा, v का वैल्यू हमेशा r omega होगा, therefore omega is v by r, therefore this is theta and omega को लिख सकता है v by r, v by r. But remember theta must be here in radian, degree में नहीं ले लीजिएगा, डिग्री में नहीं ले लीजिएगा, रेडियन में होगा। R is the radius, v is the speed. लेकिन ये तभी एप्लीकेबल है डियर फ्रेंड्स जब अल्फा जीरो है, that is omega is constant, यहां साफ साफ लिखा है। तो ये छोटी छोटी बातों पे ध्यान रखना है, क्लियर है?
हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ऐसे ही रिस्पॉन्सेज देना है, तो कोई भी टर्म छोड़ नहीं रहा हूं, याद रखिएगा इसको, सारा चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो रिमेंबर दिस। अब इसमें इफ एनीबॉडी आस्क यू कि sir what is average velocity, let's find out. इसी न्यूमेरिकल को हम लोग रिसर्च कर डालते हैं ना भाई, एक से हम लोग एक से दस, दस चीजें सीखेंगे हम, ठीक है, एक से दस चीज सीख लेंगे। हाँ, but but mind my friends, I am not dealing with centripetal and tangential, this kinematics of circular motion, अगर कोई बच्चा अभी ज्वाइन किया है तो ठीक है। चलिए, तो पार्टिकल P यहां पर, आई मीन यहां पर था, Q पे चला आया, तो ठीक है, देखिए ध्यान से देखिए, मैं रेड कलर यूज कर रहा हूं। तो भाई ये है distance travelled which is r theta, displacement ये है, this is displacement delta r, delta r, let me change the colour, this is delta r, displacement की बात हो रही है, डिस्प्लेसमेंट भाई, displacement this is shortest distance between two points. And अभी बताया हूं मैं, अभी कुछ देर पहले बताया हूं कि अगर दो वेक्टर के मैग्नीट्यूड बराबर हैं, वैसे डिस्प्लेसमेंट होता कितना है सबको पता है, final position minus initial position. Final position का मतलब हो गया कंफ्यूज नहीं होने का है, बहुत आसान है चीजें, चीजें बहुत ही आसान है भाई। तो फाइनल का मतलब है आर क्यू माइनस इनिशियल, मतलब R P, R Q minus R P, that is final minus initial. Once again दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है, देयरफॉर डेल्टा आर का वैल्यू होगा magnitude two R sine theta by two, two R sine theta by two, that is displacement. Clear? Yes yes, very good, very good बच्चा लोग। तो डेल्टा आर का वैल्यू हो गया two R sine theta by two. What is average velocity का magnitude? Sir ji average velocity total displacement by total time, total displacement निकाल दिया है, टोटल टाइम भी तुमने निकाल ही दिया था पीछे, वो यूज कर लेंगे टोटल टाइम जो पीछे बताया, that's all. Average acceleration change in velocity निकाला हूं पीछे बाई टोटल टाइम। क्लियर? हाँ, एवरेज स्पीड मत पूछना, एवरेज स्पीड भी ही आएगा बिकॉज स्पीड कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट फंक्शन का एवरेज निकालोगे तो वही आएगा। तुम लोगों से कोई एवरेज स्पीड पूछ दे तो निकालने मत बैठ जाना, स्पीड कांस्टेंट है तो एवरेज वैल्यू वही आएगा। चलो नहीं विश्वास है तो देखो भाई, what is average speed? Average speed देखो मैं क्या लिख रहा हूं, average speed without arrow, without arrow average speed, total distance, total distance is r theta. भाई theta is s by r, theta is s by r, तो s is equals to r theta by total time. Total time पीछे निकाला था कितना भाई, r by r, theta by omega, theta by omega, लो जी ओमेगा ऊपर चला गया, ये देखो जी theta theta cancel, therefore this is v, अरे r omega is v is equals to v. तो कांस्टेंट फंक्शन का एवरेज मत निकालने बैठ जाना तुम लोग, क्लियर? तो प्लीज इसमें एवरेज वेलोसिटी, एवरेज एक्सेलरेशन ये सब निकालने और टोटल डिस्प्लेसमेंट यहां से सीख लेना है, एकदम सीख लेना है। इससे ज्यादा kinematics average velocity, average acceleration से नहीं आएगा।
आएगा तो वो नॉन यूनिफॉर्म circular motion हो सकता है, जो आगे बात करेंगे। Now let's go through some questions जो इसी से रिलेटेड है। देखिए, here is the first question. याद रखिएगा मैंने बोला था v is always along tangent, that is perpendicular radius. Okay, अगर कोई आपसे v का वेक्टर फॉर्म भी पूछे तो ऐसे लिखिएगा, मैं बता ही देता हूं। देखिए, अगर कोई v, v का वैल्यू मैंने क्या बोला था, v is equals to r omega, तो v का vector form omega cross r लिख सकते हैं, omega cross r, v is equals to omega cross r लिख सकते हैं आप लोग, v is equals to omega cross r लिख सकते हैं। देखिए कैसे। अच्छा, ये कैसा वेक्टर है, एक्सियल। ये कैसा वेक्टर है, पोलर। तो याद रखिएगा axial cross with polar is always polar. Axial, किसी भी axial vector cross with polar vector, polar vector का क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा जो होता है वो पोलर वेक्टर होता है, always polar vector, always polar vector. Now देखिए तो इधर मैं समझा रहा हूं कैसे है, देखिए ध्यान से। मान लीजिए कोई पार्टिकल एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, दाहिने हाथ एंटी क्लॉकवाइज, अंगूठा ऊपर, अंगूठा ऊपर मतलब this is the axis of rotation and this is also direction of omega vector. भाई अभी बता चुका हूं, जो बच्चा लेट से ज्वाइन किया है शुरू से क्लास को देख लेगा, ओमेगा वेक्टर। नाउ पार्टिकल मान लो बच्चा लोग यहां पर है, किसी टाइम टी पर पार्टिकल यहां पर है, कहीं भी हो सकता है, एंटी क्लॉकवाइज सेंस में घूम रहा है, तो this is the position vector of the particle, r vector, r vector position vector, position vector. Now omega cross r, right hand thumb rule, omega cross r, put your finger omega, put your finger on on omega, curl towards r, omega cross r along tangential direction. ये देखिए, अरे ओमेगा क्रॉस आर, क्लियर, समझ में आ गया? ठीक है। No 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 no, not r cross omega, this is omega cross r, this is omega cross r, not r cross omega, क्योंकि आर क्रॉस ओमेगा में वेक्टर रिवर्स हो जाता है, a cross b is not equal to minus b cross a. या मान लो पार्टिकल यहां पर आ गया, कुछ देर के बाद पार्टिकल यहां पे आ गया, पार्टिकल यहां पे आ गया, तो ये हो गया आर वेक्टर, चेंज हो गया आर। तो देखिए omega cross r, omega cross r, omega cross r, tangential, tangential direction. देखो v1, v1, v2 लिख सकते हो सर, ये नहीं, देखो अगर, अगर कायदे से लिखा जाए तो मालूम इसको आर तो इसको आर डैश लिखना होगा, भले मैग्नीट्यूड बराबर है, इसको v तो इसको v नहीं लिख सकते हैं आप, इसको v1 इसको v2 लिख सकते हैं, भले मैग्नीट्यूड बराबर हो सकता है, कायदे से लिखा जाए तो। क्लियर, समझ में आ गया? चलिए, तो ये इतना याद रखना है, तो इतना का नोट्स बना लेना है, शॉर्ट नोट्स जल्दी से, एंड दो तीन क्वेश्चन करते हैं सर। देखिए पहला क्वेश्चन है, find the angular speed of particle P about O. Question क्या है, पूरा क्वेश्चन मैं आपको समझा दूं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि एक पार्टिकल P जो है स्ट्रेट लाइन पाथ पे मूव कर रहा है विद कांस्टेंट वेलोसिटी v। मैं पूरा नहीं लिखा हूं, मैं आपको समझा देता हूं। A particle is moving with a constant velocity v on a straight line. It's a very famous question, you will see this question everywhere. एक पार्टिकल P मूव कर रहा है uh, किसी स्ट्रेट लाइन पाथ पे कांस्टेंट वेलोसिटी v से, तो आपको बताना है कि इस पार्टिकल का इस एक्सिस के about, an axis passing through O के अबाउट एंगुलर स्पीड क्या होगा in terms of theta, theta के टर्म में क्या होगा। अच्छा, आप लोगों ने ये तो देखा होगा ना कि जब कोई चीजें, आप ट्रेन में बैठे हो तो नजदीक की चीजें जो हैं वो तेजी से गुजरती हैं, बहुत तेजी से गुजरती हैं, लेकिन दूर की चीजें काफी देर तक हमारे आईज के सामने रहती हैं। देखते हो कोई स्कूटी से चल रहा है, जूम से आपके बगल से निकल गया तो पता ही नहीं चलता कौन निकला, लेकिन दूर से जो है, दूर कोई स्कूटी से जा रहा है तो उसको हम लोग ऐसे ऐसे देखते रहते हैं काफी देर तक। तो क्लियर है? तो ये, ये ऑफकोर्स थीटा पे भी डिपेंड करेगा, दूरी पे डिपेंड करेगा। लेट्स सी। तो सबसे पहले particle is moving with constant velocity v, ये एंगल थीटा है तो क्लियर है ये एंगल भी थीटा होगा, ठीक है। Now v is equals to r omega में, v is equals to r omega में जो v होता है it is always perpendicular to radius. तो भाई ये है रेडियस किसी टाइम t पर, जो कि नहीं दिया, ये डिस्टेंस d दिया है, ये डिस्टेंस d दिया है, देखिए कितना आसान है। नाउ दिस इज थीटा. हमें वेलोसिटी का वो कंपोनेंट लेना है बच्चा लोग जो रेडियस के परपेंडिकुलर होते हैं। ये रहा रेडियस जो कि वेरिएबल है रेड कलर से। अब इस पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लो, this is the perpendicular, perpendicular to the radius. देखिएगा रेड कलर से मैं जानबूझ के दिखा रहा हूं, दिखाई दे। तो दिस इज द रेडियस जो कि वेरिएबल है, पार्टिकल के दूर जाने से रेडियस चेंज होगा, दूरी चेंज होगी, तो ये रेडियस है और ये है परपेंडिकुलर। तो इस पॉइंट के about, however the motion is not complete circular motion. हाँ वेरी गुड, कंप्लीट सर्कुलर नहीं है, ऐसे मोशन को कर्विलीनियर कहते हैं। तो पार्टिकल यहां पर है, तो ये angle theta 90 minus theta, this is also theta, this is v cos theta, v cos theta. हाँ ये गौर से देखिए, ये v sin थीटा है। तो ये अगर नोटिस करें इस पॉइंट के अबाउट तो मोशन सर्कुलर नहीं हो सकता है क्योंकि ये रेडियल वेलोसिटी भी इसमें आ गया। अगर आप इसको इस पॉइंट के अबाउट सर्कल ड्रॉ करें, इस पॉइंट के अबाउट सर्कल ड्रॉ करें तो ये रहा सर्कल। तो इसमें ये वाली velocity tangent to the circle है, बट ये वाली वेलोसिटी रेडियस के तरफ है, इसलिए इसका रेडियस वेरिएबल है क्योंकि इसे रेडियल वेलोसिटी भी है। ऐसे मोशन को कर्विलीनियर मोशन कहते हैं जो हमारे सिलेबस में नहीं है, कर्विलीनियर जैसे इलिप्स या साइक्लोइड, इलिप्स या साइक्लोइड, ठीक है। तो ये वाली वेलोसिटी रेडियस के परपेंडिकुलर है, तो आई विल राइट v के जगह लिखूंगा v cos theta is equals to r omega, v perpendicular to the radius tangential, and therefore omega पूछा था मैंने, v cos theta by r। Now r का वैल्यू निकाल लो बच्चों, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन। इक्वेशन नंबर टू, r का वैल्यू यहां से निकाल लो, take help of cos theta.
Cos theta is base d by r, base by hypotenuse, that is d by r, and therefore r का वैल्यू हो गया d by cos theta. Therefore omega का वैल्यू हो गया v, uh, r के जगह d by cos theta, cos theta ऊपर गया, cos square theta divided by d. Now जो मैं बोल रहा था वो प्रूव हो गया, स्क्वायर कैंसिल नहीं हुआ है, गलती से कट गया है ये। This is v cos square theta by d. Theta की वैल्यू बढ़ने से, थीटा की वैल्यू बढ़ने से कॉस थीटा की वैल्यू घटती है, देखो ओमेगा घट रहा है, इसलिए जैसे जैसे वो दूर जाएगा मेरे को कैमरा थोड़ा थोड़ा घुमाना होगा, नजदीक होगा तो उसको कैप्चर करने के लिए तेजी से कैमरा घुमाना होगा, लेकिन दूर जाएगा तो काफी मैं काफी दूर तक। इसलिए फील्ड व्यू की बात करें हम लोग तो आप जब किसी ट्रेन से ट्रेवल करते हैं तो दूर की चीजें हमें काफी देर तक दिखाई देती है। कोई पेड़ है काफी दूर, काफी देर तक दिखाई देगा। मून लगता है, हम लोग को लगता है मून हमारे साथ साथ चल रहा है, लगता है ना कि मून हमारे साथ साथ चल रहा है। दैट्स, दैट्स द ओमेगा, थीटा की वैल्यू बढ़ रही है, क्लियर है। तो ये याद रखिएगा कि हमें वेलोसिटी हमेशा लेना है perpendicular. Okay, now next numerical is here. ये बहुत आसान न्यूमेरिकल है। कोई पार्टिकल पी सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, ठीक है। अब बोल रहा है क्या कि find the angular speed of point P about C and O. C is the point on circumference and O is the point on the circle. ये जो पाथ सर्कुलर है वो सर्कुलर केवल O के अबाउट है, C के अबाउट नहीं है, क्योंकि C के अबाउट अगर सर्कल होगा तो ये कुछ ऐसे मूव करता, ऐसे। तो ठीक है, हमें एंगुलर स्पीड ही तो पूछा है ना, तो एंगुलर स्पीड पूछा है तो देखिए किसके अबाउट हम लोगों से पूछा है, about C and about O. तो देखो मान लो बच्चों ये एंगल थीटा है किसी टाइम टी पर, तो ये एंगल टू थीटा होगा। इट मींस अगर ये पार्टिकल, पार्टिकल की बात करें तो अगर कोई एंगल घूमता है, डी थीटा एंगल घूमता है इस पॉइंट के अबाउट, तो सेंटर के अबाउट टू डी थीटा एंगल घूमेगा। माइंड द लैंग्वेज मैं क्या बोल रहा हूं। अगर ये एंगल थीटा, ये हम लोग तो ज्योमेट्री में पढ़ते हैं भाई, ये ज्योमेट्री की बात हो रही है, बेसिक ज्योमेट्री की बात हो रही है। कोई पॉइंट पी है यहां पर, ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा क्योंकि ये रेडियस है, ये भी रेडियस है, आइसोसेलेस ट्रायंगल, ये थीटा ये थीटा तो ये टू थीटा होगा। तो अगर इस पॉइंट के अबाउट डी थीटा एंगल घूमेगा तो सेंटर के अबाउट टू डी थीटा एंगल घूमेगा। तो सेम टाइम में ये particle, uh, if it is rotating d theta angle about circumference, then it will rotate two d theta angle with, uh, with respect to center. So simple. Therefore, omega about circumference, not center, is equals to d theta by dt. Then omega about center O is equals to, uh, 2 d theta, 2 d theta by dt. That is, omega about center O is always twice of omega about circumference. Circumference, and this is center. It's a very simple question once again.
अगर, अगर डिटेल में पढ़ेंगे इसे आगे चल के तो the motion is not circular about this circumference, it is curvilinear but it is circular about O, क्योंकि रेडियस चेंज नहीं होगा ओ के अबाउट, ओ के अबाउट रेडियस चेंज नहीं होगा। ठीक है, got it, very good very good very good. ऐसे ही जो जोश तो मेरा हाई रहेगा, हाई रहेगा जोश। और हाँ, कुछ भी टॉपिक नहीं छोड़ने वाला हूं कि आपको लगे कि अरे यार ये तो इन्होंने ये हमको नहीं पढ़ाया, ये नहीं पढ़ाया, नहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत फेमस क्वेश्चन में से आप लोगों ने देखा होगा, रिलेटिव एंगुलर स्पीड। जैसे इसमें पूछा है find the angular speed of 2 with respect to 1 किसी टाइम टी पर, uh, when, when the separation is d, क्योंकि ये सेपरेशन चेंज होगा। तो angular speed of 2 with respect to 1, that is हम omega of 2 with respect to 1 लेना है। तो वेरी सिंपल, एक बार समझ में आ गया तो मजा आ जाएगा। Omega of 2 with respect to 1 में आपको लेना है velocity of 2 with respect to 1, perpendicular velocity लेना है, बिकॉज बार बार बोल चुका हूं मैं कि v is equals to r omega में v वही ले सकते हैं जो रेडियल लाइन के परपेंडिकुलर हो। तो अगर मैं इनके बीच का सेपरेशन d को सर्कल का रेडियस मान के सॉल्व करूं तो हमें वेलोसिटी का वो कंपोनेंट दोनों का लेना है जो d के परपेंडिकुलर है, दैट्स ऑल। तो देखिए मैं सॉल्व कर रहा हूं, मान लीजिए ये पार्टिकल नंबर 2 है, देखिए सबसे आसान क्वेश्चन है ये, v1 theta 1, v1 के दो कंपोनेंट होंगे भाई, this is v1 cos theta 1 and this is v1 sin theta 1। Now v2 के दो कंपोनेंट होंगे भाई, हाँ ठीक है, direction, this is theta 2, this is v2, v2 cos theta 2 and this is v2, uh, sin theta 2। Look at v2 cos theta 2 and v1 cos theta 1। इसके कारण इनके बीच का सेपरेशन कांस्टेंट नहीं रहेगा, चेंज होता रहेगा भाई, इसलिए, uh, एंगुलर स्पीड कांस्टेंट नहीं रहेगा बिकॉज सेपरेशन चेंज हो रहा है। बट मान लो मैं उस समय पूछ रहा हूं जब इनके बीच का सेपरेशन d है, तो angular speed of 2 with respect to 1 is equals to 2 with respect to 1, मतलब किसके रेस्पेक्ट में, 1 के रेस्पेक्ट में। तो v2 का परपेंडिकुलर कंपोनेंट माइनस v1 का perpendicular divided by separation between them. Perpendicular to what? Perpendicular to the line joining the particles, perpendicular to the line joining the particles. तो v2 का परपेंडिकुलर कंपोनेंट है v2 cos theta 2, v2 cos theta 2, and v1 का perpendicular to the line joining them is v1 sin theta 1, v1 sin theta 1 upon d. This is the omega of 2 with respect to 1. Now omega of 2 with respect to 1 का मतलब है 2 का एंगुलर स्पीड 1 के रेस्पेक्ट में। ओमेगा ऑफ 2, मैंने velocity of A with respect to B kinematics में पढ़ाया था, इसमें किसको रेस्ट में मानेंगे? B को रेस्ट में मानते हैं। This is VA minus VB, VA minus VB। तो VA 2 पर ये परपेंडिकुलर लाइन है, परपेंडिकुलर, तो VA इसमें B को रेस्ट मानेंगे। 2 विद रेस्पेक्ट टू 1 मतलब 1 को, 2 विद रेस्पेक्ट टू 1 मतलब 1 को रेस्ट में मानेंगे, तो 1 को रेस्ट में मानेंगे तो मैं इसकी बात कर रहा हूं, दिस इज, दिस इज तो वन को रेस्ट में मान के और ये सेपरेशन डी मान के एक सर्कुलर पाथ ऐसे एज्यूम किया गया होगा। दिस इज द ओमेगा, ठीक है। हालांकि ये चेंज होगा बिकॉज इनके बीच का सेपरेशन चेंज हो जाएगा कुछ देर के बाद। क्लियर? तो इतना याद रखना है kinematics of circular motion में। एंड प्लीज जो बच्चे अभी ज्वाइन किए हैं, ये हमारा सीरीज जो है टीबीक्यू जरूर याद रखेंगे और इस चैनल को भी फॉलो करेंगे, क्योंकि इसी चैनल पे, आई मीन Telegram चैनल पे, जो कि हमारे पेरेंट चैनल JEE QUEST का, आ, का ये, आ, Telegram चैनल है, इसी पर हमारा टीबीक्यू आएगा, that is thinking booster question. मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि फिर नेक्स्ट क्लास इसका सेकंड पार्ट आने वाला है। तो पूरा चैप्टर ऐसे ही खत्म करूंगा जिस तरह से आज खत्म किया हूं, ठीक है। तो मिलते हैं शेष साल। ए, देखो शेषपाल, recording is there, you can, बोल रहे थोड़ा धीरे पढ़ाइए, धीरे। अब आप ग्रो कर गए हैं भाई, circular motion पढ़ रहे, वर्क पावर एनर्जी पढ़ गए, अब तो आप अंकल हो गए हैं। धीरे पढ़ाते हैं किसको? बच्चे जो टेंथ पास आते हैं, ठीक है। तो <clears throat> ठीक है, हम्म, तो ओमेगा के डायरेक्शन बता चुका हूं, पीछे एक बार देख लेना, वासु मेहता एक बार शुरू से वीडियो को देख लेना, ठीक है। तो keep it up guys, God bless you all and मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। और बच्चे जो लेट से ज्वाइन किए हैं इसको दूर से, शुरू से देख लेंगे। अ, जिनको लग रहा है कि, अ, थोड़ा सा फास्ट है लास्ट में, वीडियो को पॉज कर सकते हैं, पॉइंट फाइव एक्स में देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, गॉड ब्लेस, टेक केयर। <laughs> ठीक है, अरे नेक्स्ट क्लास तो आ रहा हूं ना मैं, क्रिकेट 360 आ रहा हूं, ठीक है। पीडीएफ मिल जाएंगे आपको Telegram चैनल पे, इस चैनल पे और, और मेरे चैनल को फॉलो कीजिए, उसे मिल जाएंगे सारे, ठीक है। बाय बच्चों। हाँ, ओलंपियाड के बहुत सारे क्वेश्चंस मैं लेके आने वाला हूं, एक सीरीज ही शुरू करने वाला हूं मैं। और जेई के एडवांस के क्वेश्चन जो काफी पिक्यूलियर क्वेश्चन हुआ करते थे, जैसे कोरियोलिस फोर्स के बारे में पढ़ना हो, तो वो सब हम आपको लेके आएंगे, डोंट यू वरी। अभी तो चैनल हमने शुरू किया है, ठीक है। बाय बच्चों, गॉड ब्लेस।